हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Lord Buddha study centre Dharha के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं सुरेंद्र कुमार फिर से तकनीकी विज्ञान लेके आया हूं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कशन करेंगे आपको 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें देखिए साइंस से संबंधित क्वेश्चन होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों सेक्टर से आपका क्वेश्चन होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए आपको मैं खास यही कहूँगा कि देखिए इसमें आपको 35 नंबर क्वेश्चन देखना है और आंसर क्लिक करना है क्या होगा। तो यदि आपको कन्फ्यूजन हो तो उसको देखिए और देखने के बाद मैं उसको क्लियर करूंगा क्या आंसर सही है। तो दोस्तों, इसी तरह से कुल आपको मैं 25 सेट तक अपडेट दे दूंगा। प्ले लिस्ट के माध्यम से सारे वीडियो मिल जाएंगे और पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करवा दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो वीडियो हो जाएगा देखिए उसमें डिस्कशन करेंगे Science Test Series-11 से संबंधित जितने भी क्वेश्चन होंगे उसको इस वीडियो में डिटेल के साथ कवर करेंगे। तो दोस्तों, आज जो वीडियो होगा मज़ेदार होगा, वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन एंड तक जरूर बने रहिए। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन करते हैं। देखिए फर्स्ट आपका क्वेश्चन कहता है, रेफ्रिजरेटर में किया गया विद्युत प्रवाह मुख्यतः उपयोग होता है। तो दोस्तों, इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका मैं सबसे पहले आपको जवाब बता दूं, तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन एक, कंप्रेसर को चलाने के लिए, यानी विद्युत प्रवाह मुख्यतः उपयोग में लाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखिए, कहता है इनमें से किसमें मुख्यतः डीसी विद्युत तरंग की जरूरत होती है? तो दोस्तों, इसका जवाब क्या होगा? तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इलेक्ट्रोलिसिस। देखिए ये जवाब आपका बिल्कुल सही है। अब थोड़ा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, कुछ मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूं। जिस बर्तन में इलेक्ट्रोलाइसिस की घटना होती है उसे क्या कहते हैं? वोल्टामीटर कहते हैं। दोस्तों क्या कहा मैंने? जिस बर्तन में इलेक्ट्रोलाइसिस की घटना होती है उसको कहते हैं वोल्टामीटर कहते हैं। दोस्तों ये आपका जवाब हो गया। अब देखिए कुछ और देखिए दिया गया है, केवल एसी की जरूरत ट्रांसफार्मर में होती है। अब देखिए केवल डीसी की जरूरत इलेक्ट्रो प्लेटिंग में किया जाता है, जिसको क्या कहते हैं दोस्तों? बैटरी चार्जिंग में प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए दोस्तों, एसी, एसी एवं डीसी, एसी एवं डीसी देखिए दोनों की जरूरत संधारित्र यानी कैपेसिटर को होती है। अब देखिए दोस्तों, एसी का फुल फॉर्म क्या होता है? एसी का फुल फॉर्म होता है अल्टरनेटिव करंट, डीसी का फुल फॉर्म होता है डायरेक्ट करंट। डीसी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? डायरेक्ट करंट होता है। अब देखिए डीसी को एक और नाम से जाना जाता है, क्या नाम उसका है दोस्तों? स्टोर करता है, स्टोरेज के नाम से उसको जाना जाता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा।
तो देखिए क्वेश्चन आपका कहता है डीडीटी उस रसायन का नाम है जो निम्नलिखित की तरह उपयोग किया जाता है, इसका जवाब क्या होगा? तो सबसे पहले आपको मैं जवाब बता दूं, तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा डीडीटी जो है दोस्तों, इसका जवाब हो जाएगा ये एक प्रकार का क्या है, कीटनाशक है। इसका बी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए डीडीटी क्लोरल सीसीएल, देखिए दोस्तों इसका मैं आपको क्या लिख देता हूं, देखिए सूत्र लिखता हूं, सी, देखिए दोस्तों सी सी एल होगा, C C L three C H O. देखिए ये इसका क्या होता है, इसका कहता है बना होता है, क्लोरल इसका बना होता है। अब देखिए डीडीटी की खोज किसने किया दोस्तों, डीडीटी खोज किया मूलर, मूलर नाम के वैज्ञानिक ने किया। अब देखिए बीएचसी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो देखिए इसका फुल फॉर्म होता है बेंजीन हेक्साक्लोराइड। इसका दूसरा नाम दोस्तों क्या है, तो देखिए दोस्तों इसका दूसरा नाम है गैमेक्सिन, यानी बेंजीन हेक्साक्लोराइड का दूसरा नाम क्या है दोस्तों, तो इसका देखिए दूसरा नाम है गैमेक्सिन। और देखिए लिंडेन ने, लिंड, देखिए दोस्तों लिंडेन ने क्या है दोस्तों, अब कहता है इसको दूसरा नाम से भी जाना जाता है, क्या नाम दोस्तों, सिक्स सिक्स ट्रिपल सिक्स के नाम से भी जाना जाता है। अब चलिए दोस्तों अगला देखिए इसमें दिया गया है एंटीबॉडी है। एंटीबॉडी क्या है दोस्तों, एंटीबॉडी है आपका पेनिसिलिन। और देखिए एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक को एक प्रकार का दर्द निवारक के नाम से जाना जाता है। ये देखिए दोस्तों एक प्रकार दर्द निवारक चीज है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए कहता है हिंगुल, हिंगुल डैश, देखिए दोस्तों क्वेश्चन आप कहता है हिंगुल डैश का अशुद्ध अयस्क है, हिंगुल किसका अयस्क है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा, देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या है दोस्तों, पारा का अयस्क है। अब देखिए अगला देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है बैटरी की क्षमता प्रदर्शित होती है, तो इसका जवाब क्या होगा? तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी वाट आवर। अब देखिए, अब देखिए दोस्तों इसका और कुछ हो सकता है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। देखिए जैसे इसका मैं एक और बता दे, देता हूं दोस्तों, इसका नहीं दोस्तों, ये चलिए दूसरे दूसरे का चलता हूं। जैसे मान लीजिए वाट आवर हो गया, चलिए इसी का चलते वाट आवर हो गया, वाट सेकेंड भी होगा, मात्रा का आपको चेंज करके हो सकता है, यानी वाट क्या होगा, वाट मिनट भी होगा, इस प्रकार से दूसरा भी हो सकता है। अब चलिए मोनाजाइट डैश का, देखिए दोस्तों डैश का खनिज है, तो किसका देखिए खनिज है, यानी किसका अयस्क है, इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा थोरियम का, ये क्या है, अयस्क है। अब देखिए पीच ब्लेंड यूरेनियम का क्या है दोस्तों, पीच ब्लेंड यूरेनियम का अयस्क है, पीच ब्लेंड यूरेनियम का अयस्क है। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है घरेलू ईंधन में कोयले के कौन से प्रकार को प्राथमिकता दी जाती है? तो इसका जवाब क्या होगा दोस्तों? सबसे पहले आपको मैं जवाब बता दूं सेवन नंबर क्वेश्चन का। तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी क्या होता है दोस्तों, बिट्टू मीनस होगा दोस्तों, यानी बिट्टू मनी। ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। अब चलिए अब कुछ अलग चर्चा करते हैं दोस्तों, इसी में थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। देखिए इसमें दिया गया है बिट्टू मनी कोयले का दूसरा नाम घरेलू कोयला, और क्या है दोस्तों, घरेलू कोयला नाम है, और क्या नाम है, डामर, डामर कोयला कहा जाता है, और इसी को मुलायम कोयला कहते हैं दोस्तों। ध्यान सुनिएगा दोस्तों, बिट्टू मीनस को यानी बिट्टू मनी को क्या कहते हैं तो दोस्तों मुलायम कोयला भी कहते हैं, और क्या कहते हैं, घरेलू कोयला कहते हैं, और डामर कोयला, ये सब किसका नाम है, बिट्टू मीनस कोयले का प्रकार है, इसका नाम है। चलिए अब देखिए, अब कहता है एंथ्रासाइट सबसे उच्च स्तर का कोयला है। एंथ्रासाइट जो है कोयले का सबसे उच्च प्रकार है। आगे देखिए कहता है पीट सबसे निम्न प्रकार है। पीट जो है कोयले का सबसे क्या है, निम्न प्रकार है, निम्न प्रकार है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए लिग्नाइट को, लिग्नाइट जो है इसको भूरे कोयला के नाम से भी जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, धातु तार में विद्युत धारा प्रवाह किसके कारण होता है? तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी इलेक्ट्रॉन के प्रवाह। चलिए दोस्तों अब देखिए एक चर्चा और करते हैं एक टॉपिक का, तो ध्यान दीजिएगा। देखिए कहता है घोल में या विद्युत अपघट में विद्युत धारा के प्रवाह आयन के कारण होती है, यानी घोल में जो होता है दोस्तों विद्युत धारा के प्रवाह किसके कारण होता है, घोल या विद्युत अपघट में आयन के रूप में होता है, उसका प्रवाह होता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चलते हैं नाइन। कहता है पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः किससे बनी होती है, यानी पादप की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है। इसका जवाब सबसे पहले हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सेल्यूलोज आपका सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए इसमें थोड़ा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, सेल्यूलोज जो है ग्लूकोज का बहुलक है। सेल्यूलोज क्या है, ग्लूकोज का बहुलक है। आगे देखिए दिया गया है आपका, कहता है पौधों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। पौधों की कोशिका भित्ति किसका बनी होती है, सेलुलोज की, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण का मुख्य उत्पाद ग्लूकोज है और यह केवल पौधों में ही पाया जाता है। अब देखिए काइटिन जो है दोस्तों, काइटिन आपका जो है इसके बारे में थोड़ा सुन लीजिए, यह कीट मकोड़े में पाया जाता है। काइटिन किसमें पाया जाता है, कीट मकोड़े में। अब देखिए लिपिड रासायनिक रूप से क्या है दोस्तों, लिपिड रासायनिक रूप से क्या है, ईस्टर है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, लिपिड रासायनिक दृष्टिकोण से आपका क्या है दोस्तों, ईस्टर है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखिए। देखिए क्वेश्चन आपका कहता है कार्बन प्राकृतिक रूप, देखिए सॉरी दोस्तों क्वेश्चन चलिए फिर से देखते हैं। कहता है कार्बन प्राकृतिक के सबसे शुद्धतम रूप में पाया जाता है, तो इसका जवाब क्या होगा? तो चलिए दोस्तों मैं इसका जवाब बता दूं दस नंबर क्वेश्चन का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डायमंड के रूप में। अब देखिए इसके बारे में भी थोड़ा चर्चा करते हैं। सबसे कठोर पदार्थ या तत्व क्या है दोस्तों? तो वो है आपका हीरा, यानी सबसे कठोरतम एवं क्या है दोस्तों, कठोरतम पदार्थ एवं तत्व क्या है दोस्तों? हीरा। देखिए ये जवाब हुआ। अब ध्यान से सुनिएगा, जबकि सबसे कठोरतम धातु, सबसे कठोरतम धातु आपको क्या है दोस्तों? प्लेटिनम है, और जिसे स्वर्ण सफेद क्या है दोस्तों? सफेद, सॉरी दोस्तों सफेद स्वर्ण के नाम जाना जाता है, और उसका दूसरा भी नाम है या एडम उत्प्रेरक भी कहते हैं। सफेद स्वर्ण को एडम उत्प्रेरक भी कहते हैं। और देखिए दोस्तों इसमें कहता है उपधातु की संख्या कितनी होती है, तो देखिए इसमें आपका जवाब हो जाएगा यानी उपधातु की संख्या सिक्स होती है। अब चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, इसमें भी चर्चा करते हैं। कहता है विद्युत केतली में किसके कारण या द्वारा पानी गर्म होता है, केतली किसके कारण गर्म होता है? तो देखिए इसका मैं आपको जवाब बता दूं सबसे पहले। देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी संवहन के द्वारा क्या होता है, ये गर्म होता है। अब चलिए, अब इसमें भी देखिए कुछ टॉपिक दिया गया, उसको ध्यान से सुनिएगा। पृथ्वी तक ऊष्मा का पहुंचना विकिरण द्वारा होता है, जबकि पृथ्वी के वायुमंडल का गर्म होना, देखिए दोस्तों वायुमंडल जो गर्म होता है आपको संवहन विधि, लेकिन वहां से आपको क्या कहता है उष्मा जो पहुंचता है विकिरण विधि के द्वारा पहुंचता है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, वहां से उष्मा पहुंचता है आपको विकिरण विधि, लेकिन वायुमंडल गर्म होता है आपको संवहन विधि के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बारह, कहता है पीलिया। देखिए दोस्तों पीलिया जिसकी बीमारी है, तो पीलिया किसकी बीमारी है? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा, देखिए बारह नंबर क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी पीलिया किसकी बीमारी है, यकृत की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्रव का आयतन मात्रक है, द्रव का आयतन मात्रक, इसका जवाब क्या होगा? तो चलिए इसका जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, देखिए दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर बी जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा एम एल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है वातावरण में सदैव होती है, तो दोस्तों क्या होती है वातावरण में सदैव? तो इसका जवाब देखिए दोस्तों मैं बता दूं, चौदह नंबर क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जवाब हो जाएगा। हमेशा क्या होती है? वायु होती है दोस्तों। चौदह नंबर का आपका बी नंबर जवाब हो जाएगा। अब पंद्रह नंबर ध्यान दीजिएगा, कहता है स्टोरेज बैटरी इलेक्ट्रोलाइट का गुरुत्व डैश की सहायता से मापा जाता है। इलेक्ट्रोलाइट की गुरुत्व को डैश की सहायता से मापा जाता है। इसका जवाब क्या होगा? तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा, देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आपको मैं जवाब बता दूं, इसका जवाब हो जाएगा, देखिए दोस्तों इसका जवाब क्या होगा, हाइड्रोमीट्री की सहायता से। इसका जवाब हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, हाइड्रोमीट्री की सहायता से स्टोरेज बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट मापा जाता है। तो दोस्तों आगे देखिए, आर्द्रता को भी मापा जाता है, किसकी सहायता से? ये मापा जाता है आपको हाइग्रोमीटर की सहायता, आर्द्रता को मापा जाता है हाइग्रोमीटर की सहायता से। और देखिए विभवांतर मापा जाता है वोल्ट मीटर की सहायता से, विभवांतर को मापा जाता है वोल्ट मीटर की सहायता से, और धारा को मापा जाता है दोस्तों ए मीटर की सहायता से। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चलते हैं सिक्सटीन नंबर। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थोड़ा ध्यान से देखिए, क्वेश्चन सिक्सटी को चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी कहता है जनरल लाइटिंग सर्विस लैंप का तंतु निम्नलिखित से बना होता है। तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टंगस्टन से क्या होता है, बना होता है। अब देखिए चांदी जो है सबसे अधिक क्या है दोस्तों, सुचालक है। चांदी देखिए ये क्या है, सबसे अधिक सुचालक है। अब चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, वायु में ध्वनि की समान गति क्या है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो चलिए इसका देखिए मैं चर्चा करता हूं, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। वायु में ध्वनि की चाल, देखिए सबसे पहले इसका जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी जीरो डिसमल थ्री थ्री दो, यानी थ्री थ्री टू दोस्तों किलोमीटर प्रति सेकेंड, ये जवाब हो जाएगा। और देखिए इसको कहेगा मीटर प्रति सेकेंड में, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा तीन सौ, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ बत्तीस हो जाएगा मीटर प्रति सेकेंड। आप जानते होंगे दोस्तों इसका जवाब। चलिए अब देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है अस्थायी चुंबक आकर्षित नहीं करता है। तो दोस्तों किसको नहीं आकर्षित करता, इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा अठारह नंबर का ऑप्शन एक, यानी स्टील को। चलिए इसके बारे में सुनिए ध्यान से। अस्थायी चुंबक स्टील को आकर्षित नहीं करता है क्योंकि खुद अस्थायी चुंबक स्टील का बना होता है, यानी आकर्षित नहीं करने का कारण क्या है दोस्तों, वो जो खुद जो है स्टील का बना होता है, इसलिए वह स्टील को आकर्षित नहीं करता है क्योंकि समान आवेश के बीच क्या होता है, प्रतिकर्षित होता है। जबकि ध्यान दीजिए दोस्तों, अस्थायी चुंबक नर्म लोहा का बना होता है, इसलिए अस्थायी चुंबक सिर्फ नर्म लोहे को आकर्षित नहीं करता है। कहने का अर्थ ये आपका डिटेल था। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देखिए। 19 का देखिए दोस्तों, आप बना सकते हैं इसके लिए एम जी एच फॉर्मूला लगा के, यहाँ जी का मान क्या रखिएगा, 10 रखिएगा। तो आप यहाँ बनाइएगा तो आपका आंसर, आपको मैं इसका आंसर बता दूं, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, इस पर बन जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए 20 कहता है, देखिए क्वेश्चन, जब पानी के पाइप में पानी जम जाने से कभी-कभी पाइप फट जाता है, जिसका कारण है, इसका देखिए जवाब क्या हो जाएगा। तो देखिए 20 नंबर का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 सही जवाब होगा। तो देखिए क्या है दोस्तों, और बर्फ का आयतन पानी के आयतन से अधिक होता है, इसीलिए क्या होता है, जमने पे क्या होता है, यानी पाइप फट जाता है। कहने का अर्थ ये था। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए 21 कहता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए चार जरूरी चीजें कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू, पानी एच टू ओ, सूरज प्रकाश और किसकी जरूरत होती है। तो साथियों इसका जवाब क्या होगा, तो देखिए प्रकाश संश्लेषण में एक चीज और का जरूरत होता है। तो देखिए दोस्तों इसमें मैं सबसे पहले आपको जवाब बता दूं, तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या है दोस्तों, क्लोरोफिल की आवश्यकता होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर देखते हैं, और एक चीज दोस्तों इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स देख लेते हैं। इसमें दिया गया है, कहता क्लोरोफिल में उत्प्रेरक पाया जाता है। अब कौन सा उत्प्रेरक पाया जाता है दोस्तों, तो देखिए इसमें पाया जाता है आपका मैग्नीशियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कहता है कम्यूटेटर के बरस। देखिए दोस्तों क्वेश्चन कहता है कम्यूटेटर के ब्रश निम्नलिखित के बने होते हैं। तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा, देखिए चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो दोस्तों इसका जवाब देखिए, सबसे पहले मैं जवाब बता दूं तो देखिए 22 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 1, कि इसका बना होता है कार्बन का बना होता है। अब चलिए दोस्तों इसका भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं, थोड़ा डिटेल दिया गया है। देखिए कहता है कम्यूटेटर का काम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को आउटपुट तक पहुंचाने के लिए क्या जाता है। अब देखिए आगे भी दिया गया है, कहता है विद्युत धारा के प्रवाह के लिए मुख्यतः कॉपर का प्रयोग किया जाता है, जबकि लंबी दूरी के लिए एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है। जब लंबी दूरी के लिए विद्युत धारा यदि ले जाना हो तो लंबी दूरी के एल्युमिनियम और क्या कहता है वैसे आपका कॉपर का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए जनरेटर की कुंडली किसका बना होता है? ताम्र का बना होता है। जनरेटर का कुंडली होता है किसका? ताम्र का बना होता है। आगे देखिए कहता है सबसे इस्पात, कहता सॉरी दोस्तों, कहता है सस्ते इस्पात को जंगरोधी बनाने के लिए क्रोमियम तथा महंगे इस्पात को जंगरोधी बनाने के लिए निकेल का प्रयोग किया जाता है तथा इस्पात को कठोर बनाने के लिए कार्बन का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों कठोर बनाने के लिए इस्पात का प्रयोग किया जाता है और जंगरोधी बनाने के लिए क्रोमियम का, और देखिए महंगे इस्पात को जंगरोधी बनाने के लिए निकेल का प्रयोग किया जाता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं। कहता है तार खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु है, तो इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा, आप जानते होंगे, तो इसका जवाब हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, यानी सोना का प्रयोग किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, कहता है प्रकाश का रंग मूलतः निर्भर करता है, तो इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए चौबीस का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी प्रकाश की तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक होता है, तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? थोड़ा ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। चलिए इसका जवाब सबसे पहले जान लेते हैं। तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा बी और सी दोनों। तो देखिए बी और सी दोनों का उस तत्व के किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होता है? परमाणु क्रमांक होता है। और देखिए उस तत्व के किसी परमाणु में प्रोटॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या भी क्या होता है दोस्तों? परमाणु क्रमांक होता है। ये आपका डिटेल था और थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। अब देखिए, अब देखिए आपका कहता है आवेश रहने या नहीं रहने पर भी प्रोटॉन की संख्या परमाणु संख्या के बराबर होती है। यह था, आगे भी दिया गया है, आवेश रहने पर इलेक्ट्रॉन की संख्या परमाणु संख्या के बराबर नहीं होती है, यानी आवेश रहने पर इलेक्ट्रॉन की संख्या परमाणु संख्या के बराबर नहीं होती है। चलिए दोस्तों अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 26। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 देखिए। चलिए 26 नंबर देखिए, क्वेश्चन आपका कहता है सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, तो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा नाभिकीय, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हाइड्रोजन का संलयन। देखिए इसमें संलयन दिया गया है, नाभिकीय संलयन होता है, हाइड्रोजन का संलयन के कारण होगा। तो दोस्तों ये जवाब है ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, रासायनिक अभिक्रिया में कौन से मूल कण भाग लेते हैं? रासायनिक अभिक्रिया में कौन से मूल कण भाग लेते हैं? तो चलिए दोस्तों इसका मैं जवाब आपको मैं सबसे पहले बता दूं। तो चलिए इसका जवाब हो जाएगा देखिए डी नंबर ऑप्शन, यानी सबसे बाहरी कोषों में इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो दोस्तों देखिए क्या होता है, कक्षा में बाहर की ओर क्या होता है, यानी बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होता है। और देखिए दोस्तों इसके नाभिक में प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है नाभिक में। अब चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर देखते हैं 28 नंबर। चलिए क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन कहता है किस अभिक्रिया द्वारा एक तत्व का रूपांतरण दूसरे तत्व में संभव है। तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा 28 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा, यानी नाभिकीय अभिक्रिया के द्वारा। क्वेश्चन नंबर देखिए 29, नाभिकीय संयंत्र में मॉडरेटर का कार्य है, मॉडरेटर का कौन सा कार्य है? तो दोस्तों इसका जवाब सबसे पहले आपको देखिए मैं बता दूं तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। मॉडरेटर का कार्य क्या है? देखिए यानी न्यूट्रॉनों को धीमा करना, न्यूट्रॉनों की गति जो है इसको धीमा करना। अब चलिए दोस्तों इसके बारे में भी थोड़ा दिया गया है, उसको चर्चा कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा। मॉडरेटर जो है दोस्तों, मॉडरेटर न्यूट्रॉन को अवशोषित करके उसकी गति को धीमा कर देता है, जबकि देखिए दोस्तों कहता है जबकि नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया नियंत्रित हो पाती। इसी के कारण से क्या होता है, नाभिकीय विखंडन जो है क्या है दोस्तों, नियंत्रित हो पाती। अब देखिए कैडमियम और बोरोन के क्षर का प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किसके रूप में क्या किया जाता है, तो नियंत्रण क्षर के रूप में किया जाता है। अब देखिए सोडियम और पोटेशियम के द्रवित मिश्र धातु का प्रयोग रिएक्टर को ठंडा करने में, सोडियम और पोटेशियम का प्रयोग जो है दोस्तों द्रवित मिश्र धातु का प्रयोग रिएक्टर को ठंडा करने के लिए किया जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर 30 देखिए। क्वेश्चन कहता है कौन सी गैस चूना जल को दूधिया कर देता है? तो चलिए कौन सा जवाब हो जाएगा, तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक कार्बन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र है, तो इसका जवाब आप ऑलरेडी जानते हैं। तो चलिए दोस्तों इसका देखिए जवाब क्या हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 31 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए 32 कहता है सामान्यतः धातु जब अम्ल से अभिक्रिया करते हैं तो क्या होता है? जब अम्ल से अभिक्रिया करता है तो क्या होता है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा, देखिए चलिए दोस्तों जवाब बताते हैं। तो 32 का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वे हाइड्रोजन को क्या करते हैं, विस्थापित कर देते हैं, सी जवाब है। अब चलिए दोस्तों सोडियम को पानी में डालने, देखिए दोस्तों क्वेश्चन चलिए एक बार और ध्यान सुनते सुनिए। कहता है सोडियम को जब पानी में डालते हैं तो हाइड्रोजन गैस क्या होता है, मुक्त होता है। आगे दिया गया सोडियम को किरोसिन तेल में रखा जाता है, ध्यान सुनिए दोस्तों, सोडियम को किरोसिन तेल में रखा जाता है।
और देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है, एक फास्फोरस होता है। फास्फोरस को किसमें रखा जाता है? तो फास्फोरस को रखा जाता है आपको किसमें, जल में रखा जाता है। फास्फोरस किसमें रखा जाता है दोस्तों? तो देखिए जल में रखा जाता है। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर तैंतीस को देखते हैं। चलिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा तैंतीस नंबर क्वेश्चन। तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए कहता है, क्वेश्चन है एस्बेस्टम का मनुष्य शरीर के किस भाग पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है? तो चलिए इसका किस पे प्रभाव पड़ता है? तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा डी यानी फेफड़े पे। अब चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए कहता है। चलिए दोस्तों पूरा क्वेश्चन करते हैं। देखिए चलिए दोस्तों पूरा क्वेश्चन आ गया। देखिए क्वेश्चन कहता है कार्बन मोनोऑक्साइड मनुष्य के स्वास्थ्य को निम्नलिखित के द्वारा प्रभावित करती है। तो इसका जवाब क्या होगा? तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी रुधिर की ऑक्सीजन वाहिका सामर्थ्य को उसके साथ अभिक्रिया कर कम कर देता है, यही कारण है। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं पैंतीस। तो देखिए दोस्तों जैसा कि मैं आपको बताया था कि पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ये देखिए क्या है दोस्तों, ये आपको है कंफ्यूजन का। अब चलिए इसका आंसर आप कमेंट क्या करेंगे, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन कहता है डीजल की गुणवत्ता को निरूपित करने वाले मात्रक का नाम है। तो दोस्तों इसका आंसर सबसे पहले आपको मैं बता दूं क्या होगा। चलिए बी, तो दोस्तों ये बिल्कुल गलत जवाब है, ऑक्टेन संख्या। इसका जवाब होगा, देखिए दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सेटेन संख्या, सेटेन संख्या। अब चलिए इसके बारे में थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। डीजल की गुणवत्ता को निरूपित करने वाले मात्रक का नाम सेटेन संख्या है, यानी जब गुणवत्ता कहेगा दोस्तों तो सेटेन संख्या होगा। और देखिए आगे देखिए कहता है पेट्रोल की गुणवत्ता को निरूपित करने वाले मात्रक का नाम ऑक्टेन संख्या है। तो देखिए दोस्तों ये जो है पेट्रोल की गुणवत्ता, पेट्रोल की गुणवत्ता को ऑक्टेन संख्या के द्वारा क्या करते हैं, इसको निरूपित करते, इसके मात्रक को निरूपित करता है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन आपका डिटेल दिया गया था। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर करते हैं थर्टी सिक्स। कहता है इंजन में पर्याप्त कूलिंग न करने से कौन सी समस्या आ सकती है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब सबसे पहले देखिए दोस्तों मैं बता दूं, देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी नॉकिंग करने लगेगा। अब चलिए अब इसमें भी देखते हैं नॉकिंग को कम करने के लिए, देखिए दोस्तों नॉकिंग को कम करने के लिए क्या कर सकते हैं। तो नॉकिंग को कम करने के लिए डीजल या पेट्रोल में टेट्रा इथाइल लेड मिलाते हैं। नॉकिंग को जब कम करना होगा तो डीजल या पेट्रोल में टेट्रा इथाइल लेड को मिला देंगे। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा इसका चलिए कर लेते हैं। कहता है एंटी फ्रीज एजेंट का कार्य होता है। तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? चलिए दोस्तों इसका जवाब सबसे पहले देख लेते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन का। तो देखिए दोस्तों इसका जवाब देखिए वैसे ऊपर दिया गया है। तो चलिए इसका देखिए जवाब क्या हो जाएगा। इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जवाब होगा दोस्तों। यानी देखिए दोस्तों क्या कहता है, देखिए इसका डी नंबर ऑप्शन में आपको कहता है तो यानी रेडिएटर का पानी जमने से रोकने के लिए क्या आता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस करते हैं। पीतल और कांसा किस तरह के मिश्र कहता है, मिश्र मिश्रण के उदाहरण है, इसका जवाब क्या होगा? तो दोस्तों इसका सबसे पहले आपको जवाब बता दूं तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठोस में ठोस का मिश्रण है। अब चलिए आगे देखिए, पीतल जो है दोस्तों, पीतल के बारे में चर्चा करते हैं। कॉपर प्लस जिंक, ये क्या होता है? पीतल जो होता है कॉपर प्लस जिंक का मिश्र धातु है। इसको दूसरा नाम से भी जाना जाता है। कॉपर प्लस जिंक को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? इसको मिश्र धातु से। किस नाम से? सॉरी दोस्तों, इसको सॉरी दोस्तों ये देखिए इसको मुंज मेटल के नाम जान, जाने जानते हैं। कॉपर प्लस जिंक को मुंज मेटल के नाम से जानते हैं, मुंज मेटल। अब चलिए एक और दिया गया है दोस्तों, कांस्य को किस नाम से जानते हैं? देखिए ये जो मिश्रण है कॉपर प्लस टीन का मिश्रण है, इस इसको भी जानते हैं दूसरा नाम से। इसको क्या कहते हैं दोस्तों? घंटी धातु कहते हैं। यानी कांसा को जो कहते हैं दोस्तों, यानी कांस को क्या कहते हैं? घंटी धातु कहते हैं, घंटी धातु कहते हैं। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर आते हैं उनचालीस। चलिए क्वेश्चन आपका कहता है कौन सा पदार्थ, देखिए क्वेश्चन कहता है कौन सा पदार्थ बहुत अच्छा चालक है, तो जानते होंगे इसका जवाब। तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा चांदी। सबसे अच्छा दोस्तों क्या है? चालक चांदी है। दूसरा स्थान पर क्या है दोस्तों? दूसरा स्थान पर आपको तांबा है। अब देखिए घरेलू में उपयोग लाया जाता है, आपको तांबा का प्रयोग लाया जाता है। चलिए क्वेश्चन देखिए चालीस नंबर, एक संचायक सेल में इलेक्ट्रोलाइट्स का विशिष्ट घनत्व होता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट्स का विशिष्ट घनत्व कितना होता है? तो देखिए इसका जवाब क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी एक दशमलव दो पाँच जीरो से एक दशमलव दो आठ जीरो तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सी ओ टू किस्म के अग्निमासक, सॉरी दोस्तों, अग्निशामक को किस रंग से पेंट की जाती है? तो इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी लाल से पेंट किया जाता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए। देखिए क्वेश्चन कहता है हाइड्रोकार्बन प्राकृतिक स्रोत है, तो इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर एक जवाब होगा दोस्तों, यानी कच्चा तेल का उदाहरण है, स्रोत है दोस्तों, सॉरी स्रोत कहता है। अब चलिए चलिए दोस्तों इसमें भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए इसमें दिया गया है दोस्तों, अब देखिए कहता है, कहता है कोयला कार्बन का मुख्य स्रोत है। कोयला जो है दोस्तों इसका स्रोत है कार्बन का मुख्य स्रोत है। ये भी दोस्तों कच्चा तेल किसका स्रोत है? तो देखिए हाइड्रोकार्बन का। सॉरी दोस्तों इसमें कहता है हाइड्रोकार्बन किसका स्रोत है? देखिए कच्चा तेल का दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी के कमी से उत्पन्न होता है, तो दोस्तों कौन सा रोग उत्पन्न होता है, इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी पेलेग्रा रोग हो जाता है। अब चलिए दोस्तों, अब देखिए कवक, देखिए इसमें टॉपिक दिया गया है, कवक के कारण डर्मो डर्मेटोसिस रोग होता है, यानी दोस्तों कवक के कारण कौन सा रोग होता है? तो देखिए ये आपका दिया गया कवक के कारण डर्मेटोसिस रोग होता है कवक के कारण। अब देखिए विटामिन डी के कारण रिकेटस रोग होता है और सी के कारण स्कर्विक रोग होता है, विटामिन सी के कारण। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। देखिए क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कृमि कंपोस्ट तैयार करने के लिए काम में नहीं लाया जाता है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या हुआ? देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी प्लास्टिक अपशिष्ट का प्रयोग नहीं लाया जाता। कहने का अर्थ ये था। चलिए अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं। देखिए दोस्तों 45 नंबर क्वेश्चन कहता है, देखिए ये दिया गया है, अभिक्रिया दिया गया है, लिखा गया है दोस्तों। कहता है अभिक्रिया C U O plus H two O अभिक्रिया करने के बाद देखिए दोस्तों C U plus H two O के लिए सही कथन है। चलिए दोस्तों कौन सा सही कथन है, तो चलिए इसका मैं आपको जवाब बता दूं दोस्तों। तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी कॉपर का अपचयन और हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण होता है। आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। अब देखिए ऑक्सीजन का जुटना ऑक्सीकरण कहलाता है, हाइड्रोजन का जुटना अपचयन या क्या कहलाता है दोस्तों? अवकरण कहलाता है। चलिए दोस्तों, अब क्वेश्चन देखिए छियालीस नंबर कहता है उभयधर्मी ऑक्साइड का सही उदाहरण है, इसका जवाब क्या होगा? उभयधर्मी कौन सा है? तो दोस्तों इसका जवाब देखिए आपको मैं बता दूं, तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा, सबसे पहले जवाब देखिए बताते हैं दोस्तों। देखिए ये जवाब होगा A L two O three, ये क्या है दोस्तों? उभयधर्मी का ऑक्साइड है। अब चलिए कुछ इसके बारे में भी चर्चा करते हैं। उभयधर्मी ऑक्साइड का सही उदाहरण है, यानी क्या है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, ए एल टू और क्या है दोस्तों ओ थ्री, ये क्या है? उभयधर्मी है। सॉरी दोस्तों, A L two O three ये एक साथ था। और देखिए दोस्तों इसमें अब चलिए A L two O three और क्या है दोस्तों ओ थ्री है, और क्या है एच टू, और क्या है दोस्तों एच टू ओ टू, ये सब क्या है दोस्तों उभयधर्मी ऑक्साइड है। ये देखिए जवाब हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर देखिए सैंतालीस करते हैं। निम्नलिखित में से किस घरेलू उपकरण में विद्युत धारा का उपयोग नहीं होता है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन, यानी क्या हो जाएगा सौर कुकर में। सौर कुकर में क्या कहता है विद्युत धारा का उपयोग नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए अड़तालीस कहता है सीसा संचायक सेल में कौन सा अम्ल प्रयोग में लाया जाता है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए उनचास कहता है पारिस्थितिकी तंत्र का अजैविक घटक निम्नलिखित में से है। अजैविक घटक पारिस्थितिकी तंत्र का कौन सा है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो देखिए इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी जवाब हो जाएगा, यानी पर्णहरित। और चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर करते हैं पचास। तो देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर पचास देखिए कहता है निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिकी रोग है? तो दोस्तों इसका जवाब क्या होगा? तो चलिए इसका सबसे पहले जवाब बता दोस्तों। तो पचास नंबर का जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, क्या है दोस्तों? वर्धांता। अब देखिए दोस्तों एक टॉपिक पे चर्चा कर लेते हैं। रेबीज को, रेबीज किससे होता है? तो रेबीज हो जाता है कुत्ता काटने से होता है। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने चर्चा कर लिया। तो दोस्तों और इसी प्रकार से बहुत सारा वीडियो का अपडेट मिलेगा। तो यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और देखिए दोस्तों लास्ट में आप बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जो कुछ भी मैं अपडेट दूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।